हेलो दोस्तों, मैं DILSHAD AHMAD आपके लिए लेकर के आया हूँ एक और नई वीडियो। तो आज हम बात करने वाले हैं how to setup PPC keyword tool in Semrush. जी हाँ, PPC keyword tool. PPC keyword tool क्या होता है? पीपीसी का मतलब होता है कि आपने कोई भी ऐड चला रखी है या ऐसा कीवर्ड जिसके ऊपर ऐड चल रही है गूगल के ऊपर, उन सब की जानकारी देता है ये PPC Keyword Tool. तो चलिए इसके बारे में हम सीखते हैं और चलते हैं सबसे पहले हम गूगल के ऊपर। हम आ चुके हैं गूगल के ऊपर। अब गूगल के ऊपर आने के बाद हमें सबसे पहले सर्च करना है Semrush. हम Semrush में सीखने वाले हैं तो हम सर्च करेंगे Semrush. Semrush सर्च करते ही यहाँ पे हमें Semrush की वेबसाइट मिल जाएगी। वेबसाइट पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम अपनी वेबसाइट के होम पेज पे आ जाएंगे। हम वेबसाइट के होम पेज पे आ चुके हैं। होम पेज पे आप देखेंगे ऊपर यहाँ कॉम्पिटिटर ऐड करने का आ रहा है। लेफ्ट साइड में अगर देखेंगे तो लेफ्ट साइड में आपको कई सारे free टूल नजर आ रहे होंगे आपके, जैसे domain overview, traffic analytics, organic research, keyword gap, backlink gap और भी बहुत सारा कुछ। तो इन सब की अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो आप जाकर के हमारे Semrush के free tools की वीडियोस के बारे में जाके देख सकते हैं। आपको पूरी की पूरी वीडियो फुल्ली एक्सप्लेन करके दिखाई गई है। तो चलिए अब हम चलते हैं कि किस तरीके से हम सेटअप करने वाले हैं आज PPC Keyword Tool. तो हम यहाँ पे देख सकते हैं, अब हमने वेबसाइट ऑन कर रखी है, इसमें हम क्लिक करेंगे। इसमें भी हमने बहुत सारी जो सेटअप्स की वीडियो है उनको क्रिएट कर रखा है, जैसा कि पोजीशन ट्रैकिंग आप कैसे सेटअप कर सकते हैं उसकी भी वीडियो आपको मिल जाएगी। साइट ऑडिट कैसे सेटअप कर सकते हैं, ऑन पेज कैसे सेटअप कर सकते हैं, बैकलिंक ऑडिट कैसे सेटअप कर सकते हैं, ऑर्गेनिक ट्रैफिक, लिंक बिल्डिंग। तो आज हम बात करने वाले हैं PPC Keyword Tool के बारे में। अगर आपने बाकी के इन सभी free tools की जानकारी नहीं ली है या इनको किस तरीके से सेटअप कर सकते हैं फ्री में, तो उन सब के लिए आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं PPC Keyword Tool की तरफ। यहाँ पे आप देख सकते हैं सेटअप का ऑप्शन आ रहा है। सेटअप के ऑप्शन के ऊपर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका ऐड कीवर्ड आ रहा है। ऐड कीवर्ड के अंदर आप यहाँ पे मैनुअली ऐड कर सकते हैं। मैनुअली का मतलब होता है कि आपको अपनी तरीके से जो भी कीवर्ड आप यूज करना चाहें उसको आप यूज कर सकते हैं। दूसरा फ्रॉम Semrush, यानी Semrush के अंदर से ही ये ऑटोमेटिकली अपनी तरफ से ले लेगा आपका जो भी पेड कीवर्ड चल रहे होंगे इस टाइम पर, ठीक है। आप कोई टीएक्सटी फाइल अपलोड करना चाहते हैं, टेक्स्ट फाइल, तो उसको भी अपलोड करके आप उसके रिसर्च कर सकते हैं। साथ के साथ आप डॉट सी एस वी फाइल अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो इसमें उसको भी अपलोड करके आप इसको देख सकते हैं। इसमें एक्सेल फाइल को भी आप अपलोड कर सकते हैं। तो आज हम क्या करने वाले हैं, हम ऐड करने वाले हैं मैनुअली। मैनुअली ऐड करने के लिए यहाँ पे आपको कीवर्ड ऐड करना होगा। कोई से भी एक कीवर्ड ले सकते हैं। तो कीवर्ड के लिए सबसे पहले हम अपने कीवर्ड जहाँ पे हमने ऐड कर रखे हैं उस पार्ट पे जाएंगे। तो हम यहाँ पे कीवर्ड ऐड कर लेते हैं। हमने जहाँ पे कीवर्ड ऐड कर रखा है उसको ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे कई सारे हमने पाँच छह कीवर्ड जो आपको हमने पिछली वीडियो में भी ऐड किए थे, तो हम यहाँ से ये कीवर्ड उठा लेंगे।
ये कीवर्ड उठाने के बाद यहाँ पे हम ऐड कर देंगे। साथ के साथ हम अगर वो दूसरा कोई कीवर्ड उठाना चाहते हैं तो दूसरा कीवर्ड ले सकते हैं। ये कीवर्ड भी आप ले सकते हैं। यहाँ पे अगर आप ऐड कर देंगे तो ये देख सकते हैं दो कीवर्ड ऐड हो चुके हैं। और कोई कीवर्ड ऐड करना चाहते हैं तो और कोई कीवर्ड भी आप ऐड कर सकते हैं साथ के साथ। ऑटो ग्रुपिंग करना चाहते हैं तो ऑटो ग्रुपिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। एक कीवर्ड का एक ग्रुप बन सक, बनाना चाहते हैं तो वो भी बना सकते हैं। तो बहुत सारी चीजें हैं इसके इंटरनली, तो बहुत सारी चीजें हैं इसके इंटरनली। अगर आपको इसकी फुल डिस्क्रिप्शन वीडियो हमें देखनी है तो आप हमारी प्लेलिस्ट में SEMrush की एक दूसरी प्लेलिस्ट है सेटअप के अलावा, आप उस लिस्ट में जाकर के इसकी फुल वीडियो देख सकते हैं जिसमें आपको फुल्ली एक्सप्लेन करके बताया गया है कि ग्रुपिंग क्या होता है और कीवर्ड क्या होता है, सभी चीजें, ठीक है। तो हमने दो कीवर्ड ऐड कर लिए, तीसरा कीवर्ड भी हम इसको ऐड कर लेते हैं। ऐड करने के बाद यहाँ पे आपका देख सकते हैं लोकेशंस का ऑप्शन आ रहा है। लोकेशन आपको कहाँ की सिलेक्ट करनी है, यहाँ देख सकते हैं आप कोई सी भी कंट्री अपनी सिलेक्ट कर सकते हैं। किस कंट्री पे आपको देखना है कि वहाँ का हमें पीपीसी कीवर्ड देखना है, तो हम यहाँ देखेंगे, हम चलेंगे इंडिया के ऊपर। इंडिया के ऊपर आने के बाद हम इंडिया क्या कर देंगे सिलेक्ट। इंडिया सेलेक्ट करने के बाद इंडिया के अंदर भी आपको कौन सा पार्ट ऐसा है या कौन सा स्टेट ऐसा है जिसमें हमें सिलेक्ट करना है, तो यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट कर देंगे। हम सिलेक्ट करेंगे दिल्ली, क्योंकि हम गाजियाबाद में है तो यहाँ पे दिल्ली का सिलेक्ट करेंगे क्योंकि दिल्ली पास है, ठीक है। अदरवाइज यहाँ नेक्स्ट, अदरवाइज हम यहाँ पे गाजियाबाद डाल देते हैं। अब देख सकते हैं यहाँ पे सिटी में, सिटी में हमारे न्यू दिल्ली आ रहा है। न्यू दिल्ली को क्लिक करके अब यहाँ पे हमारा देख सकते हैं, यहाँ पे हमारा देख सकते हैं PPC Keyword Tool के लिए स्टार्टिंग के लिए आ रहा है, तो यहाँ पे स्टार्ट कर देंगे। स्टार्ट करने के बाद ये इसके डाटा को फैच करने लग जाएगा कि इन तीन कीवर्ड के ऊपर कौन कौन से आपके कीवर्ड आपके हो रहे हैं, ठीक है। अब देख सकते हैं यहाँ पे आपके तीन पीपीसी ऐसे कीवर्ड हैं जो यहाँ पे ऐड कर दिए गए हैं। इसको ऐड करने के बाद अगर आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ पे अब इसमें टाइम लगेगा कि इसका वॉल्यूम क्या है, सीपीसी क्या है और इसका कॉम्पिटिटिव डेंसिटी कितनी है, ठीक है। आपका match type भी देख सकते हैं किस तरीके से match type है। अगर आपने इसकी PPC Keyword Tool की वीडियो नहीं देखी है तो पहले उसको जाके देखिए। आपने सेटअप तो कर लिया, आपको ये पूरा डिस्क्रिप्शन यानी अच्छे से समझने के लिए आपको पहले वो वीडियो देखनी पड़ेगी। इस तरीके से तो मैंने आपको बताया था कि इसको किस तरीके से सेटअप करते हैं, लेकिन ये क्या है, कैसे है, इसमें ग्रुपिंग कैसे होती है, इसको ऐड करते ऐड कैसे करते हैं, कैंपेन कैसे ऐड करते हैं, कैंपेन डिलीट कैसे करते हैं, कीवर्ड कैसे आपका सेंड करते हैं, मॉडिफाई करते हैं, किस तरीके से इसको चेंज करते हैं PPC Keyword को, तो वो सारी चीजें उसमें मैंने आपको फुली डिस्क्राइब कर रखी है। तो मैं उस वीडियो को यहाँ पे लिंक भी कर दूंगा, आपको देख सकते हैं, जा करके देखिएगा उसको। ओके, मैं कमेंट में पेस्ट कर दूंगा ताकि आप इसको इजी से देख पाए। तो यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप यहाँ पे इसको फ्रेशेस मैचेस करना चाहें तो फ्रेशेस मैच कर सकते हैं। देख सकते हैं फ्रेशेस मैच में यहाँ पे डबल कॉलन आ चुका है। अगर हम इसको वापस ब्रॉड मैच करेंगे तो डबल कॉलन रिमूव हो जाएगा। तो बहुत सारी चीजें हैं। तो ये अगर नेगेटिव पॉइंट देखना चाहते हैं तो नेगेटिव पॉइंट, कीवर्ड पॉइंट देखना चाहते हैं तो कीवर्ड पॉइंट, और भी बहुत सारी चीजें अगर आपने नहीं देखी है तो आप जाके चेक कीजिए। तो इस तरीके से आप अपने किसी भी कीवर्ड के ऊपर PPC Keyword Tool को आप देख सकते हैं, उसको जनरेट कर सकते हैं। आपको जो ये डेटा फैच करने में कम से कम 24 घंटा आपका लगता है, तो 24 घंटे के अंदर आपको ये डेटा फैच करके दे देगा। अगर आपको ये हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए, ताकि आपको हमारी सारी की सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे जो रेगुलर वीडियोस हमारी तरफ से आपके लिए दी जाती हैं। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट जरूर करें। Thank you.